हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक टू दे वीडियो आज हम कमपेरिजन करने वाले हैं मोटो एड्स 30 और विववी 23E और इन दोनों स्मार्टफोन से जुड़ी सभी डिटेल्स और स्पेसिफिकेशन के बारे में और इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेटर हैं अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब चरूर करना मोटो एड्स 30 में 6.5 इंच की ओ लेडी और 144 एड्स रिफ्रेस रेट वाली अच्छी डिस्प्ले देखने को मिलती है जो दुसरे स्मार्टफोन से अच्छी डिस्प्ले है और अब देखते हैं दोनों स्मार्टफोन के प्रोसेसर को मोटो एड्स 30 में कॉलकॉम स्नेप डेगन 778 G प्लस वाला वेलेन गूड प्रोसेसर मिल जाएगा जिससे परफोमस आपको काफी चबरदस्त मिलेगा और मोटो एड्स 30 में बेक में 50 प्लस 50 प्लस 2 मेगापिक्सल का और फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का स्मार्ट केमेरा देखने को मिलता है चो, वीवो वी 23E से अच्छा मेगापिक्सल का और गूड क्वालट का है जिससे आप अच्छी फोटो शुट कर सकेंगे और दोनों स्मार्टफोन में लगी बेटरी और चार्जिंग की कमपेरीजन करें तो वीवो वी 23E में 4050 एमेज की बेटरी और 44 वोट का चार्जिंग देखने को मिलता है जिससे आप कम टाइम में फुली बेटरी चार्ज कर पाएगे और दोनों स्मार्टफोन में रेम और स्टोरेज के मामले से देखे तो दोनों स्मार्टफोन में अच्छी रेम और स्टोरेज देखने को मिलता है और दोनों स्मार्टफोन की इंडिया में प्राइस को देखे तो मोटो S30 28000 और वीवो वी 23E 26000 में मिल जाएगा तो दोस्तों इन सारे फिचर्स को देखते हुए मोटो S30 में सेकंड स्मार्टफोन की कमपेर में थोड़े अच्छे फिचर्स मिलते है जिसकी वज़र से आपके लिए एक अच्छा स्मार्टफोन हो सकता है तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगाऊ तो चैनल को सब्स्राइब जरूर करना जिसे एसे वीडियो की नोटिपिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे